एक हाती बहुत सीधा साधा था, वह कभी किसी से लडाई नहीं करता था, सब के साथ मिल कर रहता था, लेकिन चंचल बंदर हर दम उससे छेड़ खानी करता था, मोखा देखकर उसका खाना भी चुरा लेता था, एक बार जंगल के राजा सेड़ ने परत्योगिता रखी कि जो अच्छा चितर बनाएगा, उसको इनाम दिया जाएगा, सभी चितर बनाने लगे, किसी ने पेड़ का चितर बनाया, किसी ने आम का चितर बनाया, हाती ने बनाया एक बड़े से जंगल का चितर, जिसमें जंगल के सभी जानवर मौजूद थे, हाती का बनाया चितर देखक बंदर ने उस जैसा ही चित्र बना डाला एक जैसे चित्र देखकर सभी हैरान थे पर हाती उदास था क्यूंकि बंदर ने उसका चित्र चुरा लिया था यह देखकर सेर राजा को बड़ा गुस्सा आया उसने हाती को ऐसा बहतरीन चित्र बनाने के लिए पर्थम पुरुसका दिया साथ में बंदर से कहा तु चोरी करना छोड़ दे नहीं तो इस चित्र को चंगल के हर पेड़ पर लगाया जाएगा चंचल बंदर सर्मिंदा हो गया और उसने सेर राजा से माफी मांगी